Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, latest government job recruitment notification out हुआ है। all india job है, आप इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस माफ़ है, आपको किसी भी तरह की एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी होगी। एंड पोस्ट की बात करें तो various post पर भर्ती की जा रही है। ग्रुप सी की ये पोस्ट है जिसमें multitasking staff, stenographer and other post पर भर्ती की जा रही है, जो हम notification में क्लियर करेंगे। एलिजिबिलिटी देखें तो इसमें 10th pass, 12th pass and ITI holders eligible रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। कुछ पोस्ट है जहां पर एक्सपीरियंस मांगा गया है एंड ज़्यादातर जो वैकेंसीज हैं उसमें फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। जॉब आपकी परमानेंट रहेगी। एंड सैलरी की बात करें तो इनिशियल सैलरी, स्टार्टिंग सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ है और सभी पोस्ट के लिए डिफरेंट है। जिस भी आ, हम जो notification आया है उसमें जो भी पोस्ट है, पोस्ट के अकॉर्डिंगली हम सैलरी देखेंगे। सेवन सीपीसी से आपको ये सैलरी पे की जाएगी। सो Friends, इसका जो notification link है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ पे आप विजिट कर लीजिएगा, फुली चेक कर लीजिएगा और इसके जो बेसिक पॉइंट्स रहेंगे वो हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। एक और इम्पॉर्टेंट थिंग मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आप प्राइवेट जॉब करना चाहते हैं या वर्क फ्रॉम होम या ऑनलाइन जॉब आप करना चाहते हैं तो मेरा जो second channel है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, logical question, अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है subscribe कर लीजिए। मैं उस channel पर पहले GK क्वेश्चंस अपलोड करती थी, लेकिन अब उस पर मैं private job, work from home and online job से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करूंगी। सो, अगर आप भी प्राइवेट जॉब या पार्ट टाइम जॉब आप चाहते हैं, इसी तरह की कोई भी जॉब अगर आप करना चाहते हैं, then जाइए channel को subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको notification मिल सकेगा जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी। कल भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था और आज भी मैं आपको उस channel पर एक वीडियो अपलोड करने वाली हूँ। बहुत अच्छी वैकेंसीज आई हैं प्राइवेट सेक्टर में, सो जाइए विजिट कीजिए और subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। चलिए अभी हम इसका notification देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें पोस्ट देखेंगे तो इसमें जो पोस्ट है stenographer grade second, LDC lower division clerk, civilian motor driver, सुखानी carpenter and multitasking staff के लिए वैकेंसीज हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसीज मल्टीटास्किंग स्टाफ की हैं, साठ वैकेंसीज हैं। टोटल वैकेंसीज अगर देखें तो इसमें 83 टोटल वैकेंसीज हैं। एज लिमिट तो stenographer, lower division clerk and civilian motor driver के लिए जो एज लिमिट है 18 से 27 साल है। ये जनरल कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसके अलावा जो एज है आपकी काउंट की जाएगी वो 22 मई जो इसकी लास्ट डेट रहेगी उस तक आप, आप ये जो एज है वो आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। सुखानी कारपेंटर एंड मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए एज लिमिट 18 से 25 साल रखी गई है। सैलरी की बात करें तो एमटीएस को स्टार्टिंग 18,000 है, कारपेंटर, सुखानी, civilian motor driver and LDC के लिए 19,000 starting salary and stenographer grade second के लिए 25,500 स्टार्टिंग सैलरी आपकी रहेगी।
क्वालिफिकेशन तो स्टेनोग्राफ स्टेनोग्राफर के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें आपका 12th पास ज़रूरी है और स्किल टेस्ट होगा इसमें आपका, जिसमें डिक्टेशन 10 मिनट के लिए 80 वर्ड पर मिनट, ट्रांसक्रिप्शन में 50 मिनट इंग्लिश में एंड 65 मिनट हिंदी में रहेगा। आपका ये जो स्किल टेस्ट है, जो जिस टाइपिंग या जो भी आपका होता है पोस्ट के अकॉर्डिंगली, वो आपका कंप्यूटर पर होगा। ट्वेल्थ इसमें जो सेकंड रहेगा वो lower division clerk है और इसके लिए 12th पास मांगा गया है। इसमें भी आपका स्किल टेस्ट होगा जिसमें टाइपिंग मांगी गई है 35 word per minute in English, 30 word per minute in Hindi on computer. ये भी आपका कंप्यूटर पर होगा, 10 मिनट की टाइमिंग दी जाएगी। थर्ड जो पोस्ट है सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए, इसमें 12th पास एंड साथ में आपका सॉरी सुखानी के लिए जो है उसमें आपका 12th पास मांगा गया है एंड सर्टिफिकेट मांगा गया है स्विमिंग में। ओके, एंड जो सिविलियन मोटर ड्राइवर है इसके लिए भी 12th पास मांगा है और आपके पास इसमें लाइसेंस होना चाहिए हैवी व्हीकल्स का एंड दो टू इयर्स का आपका एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। साथ ही आपके जो कारपेंटर हैं, कारपेंटर के लिए 12th पास कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, 2 इयर्स का एक्सपीरियंस या फिर आपने आईटीआई किया हुआ हो और 2 इयर्स का एक्सपीरियंस हो। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए मैट्रिकुलेशन पास मांगा गया है, 10th पास कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। इसके बाद अब हम इसमें बात करेंगे एज लिमिट की। हमने जाना एज रिलैक्सेशन, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करेंगे आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। इसके अलावा डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय हैं तो उनके लिए भी यहाँ पर forty, forty year, forty three year and forty five upper age limit रखी गई है। किस तरह से आपको अप्लाई करना है तो ऑफलाइन आपको अप्लाई करना होगा, जिसका एड्रेस आपको जहां पर आपको सेंड करना है वो यहां पर आप देख रहे हैं दिया गया है। Applicant to mention clearly on the envelope application for the post of, आपके एनवलप पर आपको क्लियरली मेंशन करना होगा किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। एंड एक और बात, अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो सेपरेट आपको एप्लीकेशन सेंड करने होंगे। इसके बाद एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस पर आपको सेंड कर देना होगा। मोड ऑफ सिलेक्शन, तो इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा जिसमें आपका general intelligence, reasoning, general English, general awareness से क्वेश्चन किए जाएंगे and Hindi and English both language में आपके लिए ये एग्जाम होगा। एंड इसके बाद में स्किल टेस्ट होगा जिस भी पोस्ट के अकॉर्डिंगली रहेगा, स्किल टेस्ट होगा जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल रहता है। सो, जो भी जिसके लिए है वो ऊपर ही हमने जो वैकेंसी जो पोस्ट दिखाई गई है वहाँ पर स्किल टेस्ट क्लियर कर दिया गया है किस पोस्ट के लिए रहेगा। सो, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं जो आप अप्लाई करने से पहले एक बार जरूर रीड कीजिएगा। ये आप देख रहे हैं फॉर्मेट दिया गया है जिसको आपको फिल करना है और फुली अटेस्ट करके ऑफलाइन आपको सेंड कर देना होगा। सो Friends, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.